आज मैं बनाने जा रही हूँ सर्दियों की बहुत ही खास रेसिपी, वो है फूल गोभी के पराठे। अगर सर्दियों के मौसम में सुबह सुबह नाश्ते में इस तरह के फूल गोभी के गर्मा गर्म पराठे मिल जाए तो फिर क्या बात है। वैसे तो गोभी के पराठे बनाना सभी को आता है, लेकिन आज हम बिल्कुल बहुत ही टेस्टी और परफेक्ट गोभी के पराठे बनाने जा रहे हैं। चलिए अब हम झटपट से गोभी के पराठे बनाना स्टार्ट करते हैं। गोभी के पराठे बनाने के लिए मैंने सबसे पहले एक बाउल में दो कप गेहूँ का आटा लिया है और देखिए मैंने साढ़े तीन सौ ग्राम गोभी लिया है। गोभी को धोकर मैं इसे सूखने के लिए रख दूँगी। आप गोभी को रख दिया है मैंने और इसके बाद मैं लूँगी नमक डालूँगी इसके अंदर स्वाद के अनुसार और दो टेबल स्पून डालेंगे तेल। तेल की जगह आप घी भी डाल सकते हैं। तेल को अब मैं आटे के साथ अच्छे से मिक्स कर लूँगी और ये देखिए अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसका डो तैयार करेंगे। डो कैसा लगाना है हमें? सॉफ्ट थोड़ा लचीला डो तैयार करना है। अगर गोभी के पराठे का डो अच्छा तैयार होगा ना तो पराठे हमारे उतने ही अच्छे बनकर तैयार होंगे। पराठों का डो हमें हार्ड नहीं रखना है। ये देखिए पानी थोड़ा थोड़ा डालकर मेरा डो बनकर तैयार हो गया है। और इसके ऊपर थोड़ा सा मैं तेल लगाकर थोड़ा और चिकना कर लूँगी और इस तरह से मैंने देखिए चिकना कर लिया है। अब मैं इसे ढककर पंद्रह मिनट के लिए रख दूँगी। अब इसे रख दिया है। अब हम बनाते हैं स्टफिंग। स्टफिंग बनाने के लिए देखिए गोभी का पानी भी सूख चुका है और अब मैं लूँगी एक कद्दूकस। गोभी को जब भी कद, जब भी कद्दूकस करें जब पानी सूख जाए और ये मीडियम साइज़ वाला लेना है और इसे अच्छे से कद्दूकस कर ले। नहीं ज़्यादा बारीक करना है, नहीं ज़्यादा मोटा करना है, इसे मीडियम साइज़ कर ले। अगर बड़े पीस आ रहे हैं तो उसे साइड में कर दे, हटा दे। और इसे मैं एक मिक्सिंग बाउल के अंदर निकाल लूँगी और इसमें डालूँगी मैं एक चम्मच दरदरा कुटा हुआ अदरक और दो दरदरी कुटी हुई हरी मिर्च और थोड़ा सा डालूँगी नमक ताकि ये सब्जी गोभी अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। उसे पाँच मिनट के लिए रख दूँगी। अब मैं आटे को चेक कर लेती हूँ और ये देखिए आटा देखिए, देखने से ही पता चल रहा है कि अच्छे से सेट हो चुका है। अब मुझे करना इसे और चिकना और इस तरह से इसे मसलते हुए लगातार और अच्छे से चिकना कर ले। ये हमारा डो लगकर तैयार है। अब मैं लोए तैयार कर लेती हूँ। लोए बनाना है हमें ये पराठों के लिए बड़े साइज़ के, क्योंकि स्टफ्ड पराठे बना रहे हो, पराठे जो रहते हैं ना गोभी के, ये थोड़े मोटे मोटे आते हैं। इस तरह से मैं बड़े साइज़ के लोए बनाकर रख लेती हूँ। और अब हम देखते हैं गोभी को। गोभी को एक कपड़े में बांध कर मैंने इसका अच्छे से दबा दबा कर पानी निकाल लिया। देखिए गोभी भी सॉफ्ट हो चुका है और देखिए सकते हैं कितना सारा पानी निकला है। और इसे मैं एक बाउल के अंदर निकाल लूँगी। अब हम इसके अंदर मिलाएंगे मसाले और मसालों में हम डालेंगे इसके अंदर आधी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर। मिर्च आप आपके स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। एक चम्मच डाला है धनिया पाउडर, वन फोर टीस्पून डाला है हल्दी पाउडर। साथ में ही हम डालेंगे इसके अंदर एक चम्मच भुने हुए जीरे का पाउडर, आधी चम्मच डालेंगे हम अजवाइन, आधी चम्मच डालेंगे जीरा और थोड़ा सा डालेंगे हम गरम मसाला।
और इन सबको अच्छे से कर लेंगे मिक्स। ये देखिए इस तरह से हमारी स्टफिंग बनकर तैयार है। अभी हमने नमक नहीं डाला है, नमक लास्ट में ही डालना है। और अब डालेंगे हम खूब सारा हरा धनिया। गोभी के पराठों में हरा धनिया का टेस्ट बहुत अच्छा था, इसे डालने में बिल्कुल भी कंजूसी ना करें, बिल्कुल काट कर बहुत सारा हरा धनिया मिक्स कर ले। और ये देखिए हमारी स्टफिंग बनकर तैयार है। अब मैंने एक बाउल में लिया है सूखा आटा और ये देखिए स्टफिंग। अब हम डालेंगे नमक। नमक तभी डालें जब आपको पराठे बनाना हो, ऐसा नहीं कि आधा घंटा पहले डाल दिया, नहीं तो नमक पानी छोड़ देगा और स्टफिंग अच्छी से नहीं रहेगी। और अब एक लोया लूँगी, इसे सूखे आटे में लपेट लूँगी और इस तरह से हम इसकी चकरी बना लेंगे। देखिए इस तरह से मैं इसे तरह से चकरी बना लूँगी, जैसे हम कचौरी की बनाते हैं या रोटी की बनाते हैं ना, इस तरह से आई साइड की किनारे पतली और बीच का भाग थोड़ा मोटा रखना है। अब हम स्टफिंग भरेंगे। अब स्टफिंग भरना हमें इसमें ज़्यादा बिल्कुल कंजूसी ना करें। ये देखिए इस तरह से इसकी स्टफिंग कर लो और इसको अब हम अच्छे से सील कर लेंगे। अब जैसे मोमोज सील करते ना, देखिए इस तरह से बिल्कुल पास पास से करते जाए और अच्छे से पैक कर ले। और देख सकते हैं कितना आसान तरीका मैं बिल्कुल आपको पास से करके बता रही हूँ। और इसे देखिए अच्छे से सील कर लिया है और इसे अब मैं दोनों साइड से आपको बता रही हूँ। अब हम इसे बेलना है। अब ये हम डायरेक्ट बेलेंगे नहीं, इसे थपथपा कर थोड़ा बड़ा करेंगे हाथ से। इसे देखिए कितना बड़ा कर लिया है मैंने। अब लगाएंगे हम इसके ऊपर बेलन और बेलन घुमानी है हमें हल्के हाथों से, बहुत ज़्यादा टाइट हाथों से इसे नहीं बेलना है, हल्के हाथों से इसे घुमाते हुए बेलते जाइए। और ये देखिए कितना बढ़िया से पराठा बेलकर तैयार हुआ। स्टफिंग भी बिल्कुल भी बाहर नहीं निकली है, बिल्कुल हल्की हल्की दिख रही है, नहीं हमारा बिल्कुल परफेक्ट पराठा हमने बेलकर तैयार कर लिया है। अब मैंने तवा गर्म होने के लिए पहले से ही रख दिया था, तवा गर्म हो चुका है। अब मैं इसके ऊपर डालूंगी पराठे को और पराठे को अब मैं सेकूंगी। अभी तेल या घी नहीं डालना, एक साइड सीख जाएगा हल्का सा, तब हम लगाएंगे इसके ऊपर घी। अगर आप तेल पसंद करते हैं तेल में खाना तो तेल से भी इसे सेक सकते हैं। वैसे तो गोभी के पराठे घी या मक्खन से खाने में ज़्यादा मज़ा आता है, लेकिन आप जिस तरह से पसंद करते हैं ना उस तरीके से इसे सेक सकते हैं। और ये देखिए कि गोल्डन इसके ऊपर चिकते आ चुके हैं और दूसरी साइड भी मैं इसके बाद लगा दूंगी इसके ऊपर थोड़ा सा घी और इसका हल्के हल्के दबाते हुए हल्के सा प्रेस करूंगी और राइट साइड इस तरह से अलट पलट करते हुए इसे सेक लूँगी। और देखने से ही पता चल रहा होगा कि हमारा कितना पराठा परफेक्ट सिक कर तैयार हुआ है। और मैं इसे एक प्लेट के अंदर निकाल लूँगी। और देख सकते हैं पराठा बनकर तैयार है। दूसरा पराठे को भी मैं इसी तरह से बेल कर तैयार कर लूँगी और उसे भी इसी तरह से सेक लूँगी। पराठे जब भी सेके ना हल्के हाथों से प्रेस करना है, गैस का फ्लेम हमें मीडियम रखना है। ये देखिए दूसरा पराठा भी हमारा बनकर तैयार है और मैं इसे आपको काट कर बता रही हूँ पिज्ज़ा कटर से या छुरी से या जैसे भी आप खाना पसंद करते हो उस तरह से आप देखने से ही पता चल रहा होगा कि हमारा पराठा कितना परफेक्ट बनकर तैयार हुआ है। चलिए अब गर्मा गर्म से हम पराठों को ही सर्व कर लेते हैं। गरम गरम का पराठे खाने का तो मज़ा ही कुछ और रहता है। इन पराठों को मैंने सर्व किया है अचार के साथ और ताज़ी दही के साथ। आप चाहे तो इसे हरी चटनी के साथ, केचप के साथ, जिसके साथ भी खाना चाहे उसके साथ खा सकते हैं। और मैं इसे आपको पास से बता रही हूँ, देख के देखिए कितनी अच्छी है हमारे पराठे बनकर तैयार हुए। तो इस तरह से सर्दियों के मौसम में मार्केट में गोभी बहुत ज़्यादा मिल रही है और बहुत ही बढ़िया आ रही है। तो आप आज ही लाइए और अपने घर में इस तरह के गर्मा गर्म नाश्ते में पराठे ज़रूर बनाइए और अपनी फैमिली के साथ इंजॉय करिए। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो आप मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि मेरी मज़ेदार से आने वाली रेसिपी आपको मिलती रहे। फिर मिलती हूँ मैं नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।